Hi guys, welcome my YouTube channel Rangmanch and cinema tips. साथियों, आपका अपना दोस्त अभि कुमार आप लोगों के सामने उपस्थित है एक नया विषय लेकर, एक नया वीडियो लेकर। आज के अपने इस वीडियो में हम लोग बातचीत करेंगे डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के बारे में। अगर हम लोगों को डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के साथ काम करना है साथियों तो कैसे करें, क्या प्रोसेस है, किस तरह से वहाँ पर अपना ऑडिशन दे, इंट्रो कैसे दिया जाता है, इसी तरह की बहुत सारी जानकारी लेंगे आज के अपने इस वीडियो में। तो साथियों चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने वीडियो के तरफ और वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन आप लोग भी मेरे चैनल को लाइक, शेयर, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए साथियों। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो के तरफ और वीडियो स्टार्ट करते हैं। Director kut production house. साथियों, आज के अपने इस वीडियो में हम लोग इसी पे बातचीत करेंगे डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के बारे में। लेकिन मैं आप लोगों को सबसे पहले डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस का इतिहास बताऊंगा, फिर उसके बाद हम लोग कास्टिंग, ऑडिशन और इंट्रो पे बातचीत करेंगे। साथियों, डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस का निर्माण सन 2007 में Rajan Shahi सर के द्वारा किया गया। Rajan Shahi सर जो है दिल्ली के रहने वाले हैं। उनका एजुकेशन दिल्ली में हुआ साथियों। जब उन्होंने अपना एजुकेशन फाइनल कर लिया तब उसके बाद अपना रुख किया मुंबई के तरफ। फिर आ गए मुंबई। मुंबई में आने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की निर्देशक के रूप में। जैसे मैं आप लोगों को उनकी निर्देशित कुछ शो के नाम बता रहा हूँ, विरासत, साथी रे, जस्सी जैसा कोई नहीं, इस तरह के बहुत सारे शो उन्होंने निर्देशित किए। फिर साथियों, काफ़ी शो निर्देशित करने के बाद उन्होंने सन 2007 में डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस का निर्माण किया। फिर बहुत सारे टीवी सीरियल बनाए और पॉपुलर रहे। जैसे मैं आप लोगों को कुछ टीवी सीरियल के नाम बता रहा हूँ। yeh rishta kya kehlata hai, सपना बाबुल का, Chand chupa Badal me, प्रतिज्ञा और Anupama, जो कि इस समय प्रेजेंट में खूब धमाल मचाया है। इस तरह के बहुत सारे टीवी सीरियल उन्होंने निर्माण किए। और साथियों, जितने भी टीवी सीरियल के इन्होंने निर्माण किए, सारे टीवी सीरियल जो है पॉपुलर रहे। मैं आप लोगों को सारे टीवी सीरियल का नाम नहीं बता सकता। अगर मैं सभी टीवी सीरियल का नाम बताऊंगा साथियों तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आप लोगों को उनके मेन टीवी सीरियल के नाम बताए। अब हम लोग बातचीत करेंगे डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के ऑडिशन प्रोसेस के बारे में कि अगर हम लोगों को वहां पर अपना ऑडिशन देना है, इंट्रो देना है तो कैसे दे, क्या प्रोसेस है। तो साथियों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि वहाँ पर जो ऑडिशन देने का प्रोसेस है, जैसे और production house में रहता है वैसे ही वहाँ पर भी है, वहाँ पर कुछ अलग नहीं है। आपको वहाँ जाकर डायरेक्ट उनके ऑफिस में अपना ऑडिशन और इंट्रो देना पड़ेगा, तभी जो है आप वहाँ पर काम पा सकते हैं। मैं आप लोगों को डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस का एड्रेस शेयर कर रहा हूँ स्क्रीन पे। आप लोग इस एड्रेस पर जाकर उनके ऑफिस में अपना इंट्रो ऑडिशन दे सकते हैं। और साथियों, अगर आपके लायक कोई रिक्वायरमेंट रहती है तो आपको फिर दोबारा बुलाते हैं और आपका ऑडिशन लेते हैं और ऑडिशन लेने के बाद आपको काम मिलता है डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस में। इस तरीके से आप जो है डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के साथ काम कर सकते हैं। या तो फिर मैं आप लोगों को उनका ईमेल आईडी शेयर कर रहा हूं, आप लोग इस ईमेल आईडी पर अपना इंट्रो ऑडिशन बनाइए अच्छे तरीके से और उनको सेंड कीजिए। अगर आपके लायक कोई रिक्वायरमेंट आती है साथियों तो आपको फिर बुलाएंगे और आपका ऑडिशन लेंगे। अगर आप जो है ऑडिशन पास कर लोगे साथियों तो आपको काम देते हैं। आप जो है इस तरीके से काम पा सकते हैं। यही तरीका है वहाँ पर काम पाने का। इसी तरीके से आप जो है डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस में काम पा सकते हैं। इसके अलावा साथियों, मैं आप लोगों को उनका फ़ोन नंबर दे रहा हूं। अगर आप लोगों को कोई बात इस वीडियो में समझ में नहीं आई तो आप जो है उनको कॉल करके बातचीत कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। इस तरीके से साथियों आप जो है उनके कनेक्ट में रहकर काम पा सकते हैं। और आप लोग जो है इनको इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। अगर साथियों आप लोग इनको फॉलो करोगे तो आपको डायरेक्टर कट प्रोडक्शन हाउस के जितने भी मैसेज हैं, अपडेट हैं, सारे अपडेट मिलते रहेंगे। इस तरीके से साथियों आप लोग उनके कनेक्ट में बराबर बने रहोगे और आपको वहाँ का सारा न्यूज़ मिलता रहेगा। इसी तरीके से आप जो है काम पा सकते हैं। तो साथियों, यही छोटी सी जानकारी है आज के हमारे इस वीडियो में। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो साथियों मेरे चैनल को लाइक, शेयर, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए और वीडियो अच्छी लगे तो साथियों लोगों को शेयर भी कीजिए। मैं आप लोगों से फिर मिलूँगा अपने अगले वीडियो में नए विषय के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।